दोस्तों, आज जिस मूवी की बात मैं करने वाली हूँ वो एक सच्ची घटना पे आधारित फिल्म है। ये मैक्सिको सिटी की रियल लाइफ बेस्ड स्टोरी है, जहाँ लड़कियों और मासूम बच्चों को सेक्सुअल स्लेवरी में बेचने का रैकेट चल रहा था। अब ये लोग किस तरह से अपने काम को अंजाम देते थे एंड लड़कियों और बच्चों को हाई रेट पे नीलामी में बेचते थे, ये जानने के लिए आपको इस वीडियो को पूरा देखना पड़ेगा। Hey guys, this is Prachi Singh Thakur. तो आज मैं एक्सप्लेन करने वाली हूँ ट्रेड मूवी को, जो 2007 में रिलीज हुई थी और IMDb पे इसकी रेटिंग 7.4 है। जैसा कि मैंने पहले ही कहा है कि ये एक रियल लाइफ बेस्ड स्टोरी है। सो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, जैसा कि मैं हमेशा कहती हूँ कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, जिससे कि ऐसे ही अच्छी अच्छी वीडियो आपके साथ में शेयर करती रहूँ। मूवी की स्टार्टिंग होती है मैक्सिको सिटी में एड्रियाना से, जो कि 13 साल की एक लड़की है और अपना 13 बर्थडे सेलिब्रेट कर रही है। ये एक पुअर फैमिली से बिलोंग करती है। उसका भाई जॉर्ज, जो कि 17 साल का है, अपनी बहन को उसके 13 बर्थडे पे एक साइकिल गिफ्ट करता है। यहाँ एड्रियाना बहुत ज़्यादा खुश हो रही थी क्योंकि उसका साइकिल चलाने का सपना पूरा होने वाला था। उसकी मॉम पूछती है जॉर्ज से कि वो साइकिल कहाँ से लेके आया है, क्योंकि गरीब परिवार के होने की वजह से साइकिल खरीदना वो अफोर्ड नहीं कर सकते थे। जॉर्ज कहता है कि उसे जॉब मिल गई है, वो टूरिस्ट गाइडर बन गया है। बट उसकी मॉम जानती थी कि वो लोगों को उल्लू बनाता है या कुछ तो गलत करता है, क्योंकि इतने सारे पैसे इतनी जल्दी नहीं मिलते। फिर मॉम एड्रियाना को साइकिल चलाने के लिए मना करती है क्योंकि उन्हें लगता है कि ये शायद उसके लिए डेंजरस हो सकता है। वो सिंगल मदर थी और बच्चों की चिंता ज्यादा करती थी। बट एड्रियाना कहाँ मानने वाली थी, वो तो खुद एक छोटी सी बच्ची थी। फिर जॉर्ज टूरिस्ट को उल्लू बनाकर कि वो उसे एक प्रोस्टिट्यूट के पास लेकर जा रहा है, एक सुनसान शांत गली में ले जाता है जहां उसके दो दोस्त पहले से ही मौजूद थे और वो तीनों उस आदमी को गन पॉइंट पे लूट लेते हैं एंड एंड में गोली चला देते हैं। बट यहाँ पे ये होता है कि वो गोली नकली थी, उसमें पानी भरा हुआ था। सो गाइस, इसी तरह से ये लोग दूसरों को उल्लू बनाते थे और उन्हें लूटते थे और अपनी लाइफ की ज़रूरतों को पूरा करते थे। सेम टाइम पे पोलैंड की एक लड़की जिसका नाम वेरोनिका है, वो अपनी फ्रेंड के साथ पे एयरपोर्ट पे पहुंचती है, जहां उसकी मुलाकात एक ग्रुप से होती है। उन्होंने उसे लॉस एंजलिस ले जाने का प्रॉमिस किया था। गाइस, वेरोनिका एक सिंगल मदर है जो कि लॉस एंजलिस जाके ज़्यादा पैसे अर्न करके अपने बच्चे और अपनी फैमिली को अमेरिका ले जाना चाहती थी ताकि वो वहाँ पे अपनी अच्छी लाइफ स्पेंड कर सकें। बट रियलिटी में वो एक किडनैपिंग गैंग था। उन्होंने वेरोनिका और उसकी दोस्त का वीज़ा और उसका पासपोर्ट ले लिया था और उसकी फैमिली को मारने की धमकी देते हुए उनका किडनैप कर लिया था। जैसे ही वेरोनिका को पकड़ के वो गाड़ी में डालते हैं, उसकी फ्रेंड वहां से बचकर भागने की कोशिश करती है, जिसके चक्कर में वो एक गाड़ी से टकरा जाती है और उसकी वहीं पे मौत हो जाती है। वहीं दूसरी तरफ एड्रियाना अपनी साइकिल पे घूमने की आरज़ू को पूरा करने के लिए अपनी मॉम के रूम जाती हैं। वो सो रही होती हैं।
एड्रियाना चाबी उठाकर साइकिल पे घूमने निकल जाती है। वो थोड़ा दूर जाने के बाद नोटिस करती है कि एक गाड़ी उसका पीछा कर रही है। बचने की कोशिश करती है बट वो लोग उसे पकड़ के गाड़ी में डालकर अपने साथ में ले जाते हैं। यहाँ वो लोग वेरोनिका को उस जगह पे लेके जाते हैं जहाँ उन्होंने एड्रियाना, कुछ अमेरिकन गर्ल्स एंड एक थाई लड़के को रखा हुआ था। वो लोग वेरोनिका को बहुत बुरी तरह से मारते हैं, उसका वीडियो बनाते हैं एंड उसे सेक्सुअली अब्यूज करते हैं। फिर जॉर्ज एक लड़के को वही साइकिल चलाते हुए देखता है जो उसने अपनी बहन को उसके 13 बर्थडे पे गिफ्ट की थी। जॉर्ज को लगता है कि उसने साइकिल चुराई है बट लड़का बोलता है कि उसने नहीं चुराई, वो उसे सड़क पे पड़ी मिली हुई थी। वो उसे उस जगह पे लेके जाता है जहाँ उसे साइकिल पड़ी मिली थी। वहाँ पे एड्रियाना की कुछ चीजें भी पड़ी हुई थी जिससे ये साफ पता चल रहा था कि उसका किडनैप हुआ है। जॉर्ज अपने दोस्तों से बहन को ढूंढने के लिए मदद मांगता है, लेकिन एक अडल्ट एडवाइजर उन्हें ये बताता है कि किडनैपर कोई और नहीं बल्कि बहुत ही पावरफुल रशियन गैंग है, जो सुन के उसके दोस्त मदद करने से इनकार कर देते हैं। उनका झगड़ा होता है थोड़ा सा वहाँ पे, फिर वो वहाँ से चले जाते हैं। एंड जॉर्ज को ये पता चलता है कि किडनैपर उन सभी लड़कियों को न्यू जर्सी में एज अ सेक्स स्लेव बेचने वाले हैं और यही वो उसकी बहन के साथ भी करने वाले हैं। वो अपनी बहन को ढूंढने निकल जाता है। वहाँ आसपास लोगों से पूछता है, जहाँ वो देखता है कि एड्रियाना और बाकी की गर्ल्स को किडनैपर एक ट्रक में डालकर लेकर जा रहे हैं। फिर वो अपने दोस्तों के पास जाता है और जैसे तैसे करके उनकी गाड़ी चुरा लेता है और किडनैपर के ट्रक का पीछा करता है जिसमें सब गर्ल्स को रखा हुआ था। गाइस, उस ट्रक की हालत बहुत ही ज्यादा खराब थी और वो अंदर से बहुत ही ज्यादा गंदा था। जैसे ही ट्रक बॉर्डर के पास जाता है वहाँ दो पुलिसमैन पहुंच जाते हैं। गर्ल्स और वेरोनिका ये देखकर खुश हो रही थी कि शायद अब वो बच जाएंगे, बट यहाँ भी उनकी किस्मत खराब थी। पुलिसमैन ने ट्रक को जाने देने के लिए रिश्वत ली हुई थी एंड पुलिस वाले अब वेरोनिका का वहाँ पे रेप करते हैं और बाकी की गर्ल्स की फोटो क्लिक करते हैं और नेट पे अपलोड करने के लिए। ये सब कुछ जॉर्ज छुपकर वहाँ से देख रहा था। उसे बहुत ज्यादा गुस्सा आ रहा था बट वो क्या कर सकता था क्योंकि वो अकेला था और उसकी हेल्प के लिए वहाँ पे कोई नहीं था। फिर जब वो वहाँ से निकलते हैं तो जॉर्ज भी उनका पीछा करता है बट उसकी गाड़ी खराब हो जाती है। वो जैसे तैसे भागकर उसे पकड़ने की कोशिश करता है बट नहीं पकड़ पाता। फिर किडनैपर ने सारी लड़कियों को एक घर में रखा हुआ था। उस घर की हालत भी बहुत ज़्यादा गंदी थी। जॉर्ज जैसे तैसे करके उस घर को आखिरकार ढूंढ लेता है जहां विक्टिम्स को किडनैपर ने रखा हुआ था, बट अब वो खाली था, वहां कोई भी नजर नहीं आ रहा था कि तभी टेक्सास लाइसेंस प्लेट के साथ एक कार वहां पे आती है जिसे देखकर जॉर्ज छुप जाता है। उसमें से रे बाहर निकलता है। गाइस, रे एक प्राइवेट इन्वेस्टिगेटर है और वो वहां पे उस घर की इन्वेस्टिगेशन कर रहा था। मौका पाते ही जॉर्ज घर से बाहर निकलता है और उसकी गाड़ी में जाके छुप जाता है क्योंकि रे यूएसए जा रहा था एंड जॉर्ज को भी अपनी बहन को ढूंढने के लिए यूएसए जाना था। जैसे ही बॉर्डर पे वो पहुंचते हैं रे उसे पकड़ लेता है और पुलिस के पास लेकर जा रहा होता है। जॉर्ज उसे सच बताता है कि वो बस अपनी बहन को बचाना चाहता है जो किडनैप हुई है और वो न्यू जर्सी जाना चाहता है जहां पे किडनैपर्स ने उसकी बहन को सेक्सुअल स्लेव में बेचने का प्लान बनाया है। रे उसे फिर भी पुलिस के पास लेकर जाता है ताकि वो पुलिस से हेल्प मांग सके, बट जॉर्ज जानता था कि पुलिस शायद ही उसकी मदद करेगी और अगर वो करेंगे भी तो तब तक बहुत देर हो चुकी होगी। वो रिस्क नहीं लेना चाहता था, इसलिए वो वहां से भाग जाता है। जिसके बाद रे भी उसके पीछे जाता है और उसकी हेल्प करने का फैसला करता है और वो न्यू जर्सी की जर्नी के लिए वहां से निकल जाते हैं, जहां विक्टिम्स को ले जाया जा रहा था और हाईएस्ट प्राइस पे उन्हें बेचने की इंटरनेट नीलामी होने वाली थी। रे एंड जॉर्ज की दोस्ती हो जाती है और हमें पता चलता है कि रे अपनी बेटी को ढूंढने के लिए जा रहा है जो 10 साल पहले उसकी मॉम ने उसको बेच दिया था क्योंकि वो उसके एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर से पैदा हुई थी। वेरोनिका और एल्ट्रियाना और थाई लड़के की तस्करी अमेरिका में की जाती है, बट यूएसए बॉर्डर पुलिस उन्हें पकड़ लेती है। यहाँ किडनैपर एड्रियाना और वेरोनिका को ये बताने के लिए रोकता है कि उनको किडनैप किया गया है। फिर किडनैपर और विक्टिम को वापस मैक्सिको भेजा जाता है यूएसए पुलिस के द्वारा, बट वो बड़ी ही चालाकी के साथ विक्टिम को लेकर तस्करी वाले प्लेस पे पहुंच जाता है, जहां किडनैपर यूएसए में अपने एक साथी से मिलता है एंड विक्टिम को गाड़ी में डालकर क्लाइंट के पास लेकर वो लोग जा रहे होते हैं, जहां थाई लड़के के गले में एक बेहोशी का इंजेक्शन लगाया जाता है और उसे एक ओल्ड मैन को बेच दिया जाता है। वहीं जॉर्ज और रे एक रेस्टोरेंट में खाना खाने के लिए जाते हैं। वो खाना ऑर्डर ही कर रहे होते हैं कि तभी जॉर्ज को थाई लड़का एक ओल्ड मैन के साथ दिखाई देता है उसी रेस्टोरेंट में। वो उसे पहचान लेता है, उसका पीछा करता है एंड फाइनली वो लोग पकड़े जाते हैं, जहां ओल्ड मैन को रे मारता है और पूछता है कि वो लड़का उसे कहाँ से मिला। फिर यहाँ पे ये पता चलता है कि ये इन लोगों की एक इंटरनेट साइट है जहाँ ये लोग लड़कियों और बच्चों को हाई दामों पे बेचते हैं, उनकी तस्करी करते हैं। रे उस साइट का पासवर्ड एंड यूज़र नेम सब कुछ ओल्ड मैन से निकलवा लेता है एंड थाई लड़के को बचा लेता है। फिर रे एक इंटरनेट कैफे में जाता है और वहाँ पे वो साइट को खोलता है और जॉर्ज से पूछता है कि उनमें से उसकी बहन कौन सी है। फिर जॉर्ज बताता है कि एड्रियाना उसकी बहन है जिसका नाम चेंज करके उन लोगों ने मारिया रखा है और इसका रेट उन्होंने बहुत ही हाई लगाया हुआ था। वो उनके होटल का एड्रेस पता कर लेते हैं जहां नीलामी होने वाली है और टाइम भी देख लेते हैं और वहां पे पहुंच जाते हैं। वहीं दूसरी तरफ इन लोगों ने वेरोनिका और एड्रियाना को एक कमरे में रखा हुआ था और नेक्स्ट डे वो लोग उन्हें बेचने के लिए लेके जाने वाले थे। फिर जब नेक्स्ट डे वो लोग उन्हें कार से लेके जा रहे होते हैं तो रास्ते में गाड़ी रोकते हैं, जहां मौका पाके वेरोनिका और एड्रियाना वहां से भाग जाते हैं और मेन सिटी में पहुंच जाते हैं। वो बहुत खुश होते हैं कि शायद अब वो बच जाएंगे। फिर वेरोनिका अपने पेरेंट्स को पोलैंड में कॉल करती है, उन्हें बताती है कि उसके साथ क्या हो रहा है और वो कहाँ पे है। लेकिन उसे यहाँ ये पता चलता है कि क्रिमिनल्स ने पहले ही उसके छोटे से बेटे को उठा लिया है और उसको मारने की धमकी दी हुई है।
तभी किडनैपर वहाँ पे आ जाते हैं और उन दोनों को फिर से पकड़ के उठाकर गाड़ी में डाल देते हैं। फिर एक स्टॉप पे वो लोग रुकते हैं जहाँ वेरोनिका अपनी लाइफ से बहुत तंग होकर किडनैपर से बोलती है कि उसे अपने किए का पछतावा होगा और ऐसा कह के वो चट्टान से कूदकर सुसाइड कर लेती है। जिसके बाद किडनैपर एड्रियाना को अपनी फीमेल बॉस लॉरेन के पास उसके घर लेकर जाता है जहां पे वो विक्टिम को बेचती थी और वो किडनैपर को डांटती है कि उसने वेरोनिका को कैसे मरने के लिए छोड़ दिया क्योंकि वो उसकी बहुत बड़ी डील बनने वाली थी। वहीं दूसरी तरफ जॉर्ज और रे न्यू जर्सी पुलिस से एड्रियाना को बचाने के लिए हेल्प मांगने जाते हैं, बट वो हेल्प करने से मना कर देते हैं। वो कहते हैं कि वो एक बड़ी क्रिमिनल ऑर्गेनाइजेशन गैंग के लोग हैं जिस पर बिना सबूत के वो ऐसे अटैक नहीं कर सकते। जिसके बाद सबूत ढूंढने के लिए रे एक प्लान करता है और अपनी वाइफ को कॉल करके उससे कहता है कि वो बैंक से एक बड़ी अमाउंट में विड्रॉ कर रहा है क्योंकि उसको पैसों की ज़रूरत है। जिसके बाद नीलामी के टाइम पे वो धीरे धीरे पैसे लगाते हैं और एड्रियाना को वो $32,000 में ख़रीद लेते हैं ताकि वो उसे वहाँ से बचा सके। जिसके बाद किडनैपर वहाँ पे आता है और रे को अपनी फीमेल बॉस लॉरेन के घर पे लेकर जाता है जहाँ पे उनकी डील होने वाली है। एंड रे एड्रियाना से मिलता है, वहाँ पे उसे बताता है कि वो उसे डरने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि जॉर्ज और वो उसे वहाँ पे बचाने के लिए ही आए हैं। जिसके बाद वो एड्रियाना को लेकर घर से बाहर जा रहा होता है कि तभी जॉर्ज सरिया से किडनैपर के सर पे वार करता है और उसे मार देता है। वहाँ पे पुलिस आ जाती है एंड घर की इन्वेस्टिगेशन करती है, जहाँ बेसमेंट में उन्हें एड्रियाना की तरह ही कुछ और लड़कियाँ भी मिलती हैं जिन्हें वो बचा लेते हैं एंड क्रिमिनल बॉस और किडनैपर्स को अरेस्ट कर लेते हैं। रे के पैसे भी उसे लौटा देते हैं, बट रे ये पैसे जॉर्ज को देकर कहता है कि वो एड्रियाना को सेफली मैक्सिको ले जाए और वहाँ वो लोग आराम से सेफली रहें। जॉर्ज उसे thanks बोलता है उनकी हेल्प करने के लिए और बाय बोलकर चुपके से उसके पैसे उसकी ही गाड़ी में रख देता है। फिर एड्रियाना और जॉर्ज मैक्सिको अपने घर जाते हैं, जहां एड्रियाना थोड़ा डरी हुई थी कि अगर ये सब उसकी मॉम को पता चलेगा तो उन्हें कितना बुरा लगेगा। बट उसकी मॉम चर्च में बैठकर प्रे कर रही होती है। एड्रियाना को देखकर वो बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाती है कि वो वापस आ गई। फिर जॉर्ज किडनैपर के लीडर को ढूंढता है और उसे चाकू से मार देता है, बट बाद में उसे ये पता चलता है कि उस आदमी का एक 4 साल का एक बच्चा है, जिसके बाद उसे थोड़ा रिग्रेट भी होता है। सो गाइस, मूवी की स्टोरी यहीं पे ख़त्म हो जाती है।